हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत इस नई वीडियो में। बात करने वाले हैं केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, केवल आप दसवीं पास हैं तो इस Vacancy के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आईटीबीपी के द्वारा जो Vacancy निकाली गई है, मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स की Vacancy है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की Vacancy है। और ये फ्रेंड्स देख सकते हैं आईटीबीपी, इस पोस्ट का जो नाम है animal transport, ITBP constable animal transport के पोस्ट पे Vacancy यहाँ पे निकाली गई है। और यहाँ पे बोला गया है कि देख सकते हैं ये टेम्प्रोरी बेसिस है। यहाँ पे लिखा गया है कि in Indo Tibetan border police force invites online application for eligible male and female. Male और फीमेल दोनों प्रकार के कैंडिडेट्स यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन सिटीजन भी अप्लाई करेंगे और नेपाल भूटान के भी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, नेपाल भूटान के सिटीजन। और बोला गया कि ये जो है constable animal transport group C type के पोस्ट Vacancy निकाली गई है। नॉन गैजेटेड यहाँ पे नॉन मिनिस्ट्रियल के पोस्ट पे है, ऑन टेम्परेरी बेसिस यहाँ पे बताया गया है, लेकिन बोला गया likely to be permanent in ITBP in pay scale level three. और यहाँ पे सैलरी भी आप देख सकते हैं, काफी अच्छा खासा सैलरी आपको देखने को मिलेगा, इक्कीस हजार सात सौ से लेकर उनहत्तर हजार एक सौ रुपये आपको सेवेंथ सीपीसी सैलरी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पे एलिजिबल है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जानेंगे फ्रेंड्स आपको जो है कब से ऑनलाइन स्टार्ट होंगे और जो है क्वालिफिकेशन के बारे में, नंबर ऑफ सीट कितने हैं, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, कौन से एप्लीकेशन मतलब किस लिंक से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, तो पूरा कंप्लीट इंफॉर्मेशन फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे बोला गया है कि डिटेल्स ऑफ वैकेंसीज, तो यहाँ पे कांस्टेबल एनिमल ट्रांसपोर्ट के पोस्ट हैं, नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे बावन रहने वाले हैं। मेल के लिए चौवालीस पोस्ट है और फीमेल के लिए आठ पोस्ट पे यहाँ पे रिजर्वेशन रखा गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज भी आपको रिजर्वेशन देखने को मिलेगा कि जनरल में, ईडब्ल्यूएस में, एससी एसटी में कितने सीट आपको दिखाए गए हैं। इसके वजह से बोला गया है कि आप जो है Vacancy के लिए इस वेबसाइट पे जो है जानकारी को देख सकते हैं। Number of vacancy increase decrease हो सकता है विदाउट एनी नोटिस। इसके बाद यहाँ पे बोला गया है आपको और जानकारी, फिर यहाँ पे एलिजिबिलिटी के बारे में बोला गया है कि आपकी उम्र सीमा क्या होनी चाहिए। तो देखिए एज लिमिट सबसे पहले बोला गया है कि आपकी उम्र जो है अठारह से पच्चीस ईयर्स के बीच होनी चाहिए, तो फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अपर एज में छूट मिलेगा, जैसे कि एससी एसटी और एक्स सर्विसमैन को मिलता है, ओबीसी को मिलता है, वो रूल्स यहाँ पे लागू रहेंगे। Cut off date of determination in the age will be close सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बाईस। सत्ताईस सितंबर को जो है आपका डेट ऑफ बर्थ काउंट करे जाएंगे। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का भी रेंज दिया गया है, आप देख सकते हैं। बोला गया है कि अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ संतानवे से लेकर सत्ताईस सितंबर दो हज़ार चार के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। ये डेट ऑफ बर्थ का रेंज आप देख सकते हैं, जो कि आप इसके अंतर्गत आते हैं, आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप इजीली फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अपर एज में जो छूट मिलेगा, पाँच साल के लिए एससी एसटी को, तीन साल के लिए ओबीसी को, एक्स सर्विसमैन के लिए दस साल को, वो छूट आपको मिलने वाला है। अब यहीं पे देखिए नीचे में बी वाले सेक्शन में बोला गया है कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, मतलब कम से कम आप जो है मैट्रिक पास होने चाहिए, बस मैट्रिक, इसके आगे कुछ नहीं बोला गया है। आप ग्रेजुएशन भी किए हैं, अगर आप इंटरमीडिएट भी किए हैं तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कम से कम केवल दसवीं पास यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। इसके बाद से फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं बोला गया है और भी जानकारी, और यहाँ पे बोला गया है कि केवल जो है ऑनलाइन मोड में आप जो है फॉर्म को एक्सेप्ट करे जाएंगे, जो कि इसी वेबसाइट से फॉर्म जो है भरे जाएंगे। और यहाँ पे ये भी जानकारी बोला गया है कि आप जो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं इसी वेबसाइट से। और यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस बोला गया है, देख सकते हैं सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, यानी सबसे पहले आपको दौड़ होगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिर आपका रिटन टेस्ट होगा, फिर आपका Document Verification, फिर आपका जो है डिटेल में Medical एग्जामिनेशन होगा, फिर आपका रिव्यू Medical एग्जामिनेशन। यानी सबसे पहले आपको दौड़ होगी, आपकी हाइट नापी जाएगी, जो फिजिकल जो है एफिशिएंसी टेस्ट होता है, उसके बाद से फिजिकल असिस्टेंट स्टैंडर्ड टेस्ट, और फिर एक डेढ़ महीने बाद जो है आपका रिटन टेस्ट जो है यहाँ पे कंडक्ट करे जाते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है बहुत ही शानदार Vacancy है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो यहाँ पे आईटीबीपी में अपना जो है कैरियर बनाना चाहते हैं, और शानदार Vacancy है डिफेंस लाइन की, इससे बढ़िया Vacancy जो है नहीं आती है कभी, बहुत ही शानदार Vacancy यहाँ पे निकल के आ रही है। अब यहाँ पे ये भी बोला गया है कि कब से ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे, तो देख सकते हैं फ्रेंड्स उनतीस अगस्त से जो है ये ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे, रात को बारह बजे के एक मिनट पे, मतलब बारह बज के एक मिनट पे। और यहाँ पे बोला गया है कि एंड विल बी क्लोज सत्ताईस सितंबर को जो है इसका ऑनलाइन क्लोज कर दिया जाएगा। तो इंपॉर्टेंट डेट फ्रेंड्स आप याद रखेंगे, सत्ताईस जुलाई, सत्ताईस सॉरी सत्ताईस सितंबर दो हज़ार बाईस तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। उनतीस अगस्त से जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं जो है एक सेपरेट video आपको जो है उनतीस अगस्त को लेकर आऊँगा कि कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, और इसका डिटेल नोटिफिकेशन भी उनतीस अगस्त को ही आएगा, जैसे दौड़ कितना होता है, हाइट क्या होनी चाहिए, वेट की क्या होनी चाहिए, written exam का Syllabus क्या है, इसके साथ साथ जो भी पीएसटी पीईटी एग्जाम है उसके जो है Syllabus आपको देखने को मिलेंगे जब इसका डिटेल नोटिफिकेशन जारी होगा। अभी ये फ्रेंड जो है शॉर्ट नोटिफिकेशन है। अगर आप ये नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप जो है defence job portal dot com की वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, या आप जो है डीएवीपी की ऑफिशियली वेबसाइट से भी आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। डीएवीपी ये जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जो है ये एक पोर्टल बनाया गया है जिसपे इस तरह की नोटिफिकेशन हमेशा जारी होती रहती है। तो डीएवीपी की वेबसाइट से भी ये डाउनलोड कर सकते हैं, और साथ ही साथ defence job portal dot com की वेबसाइट से भी आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यह Vacancy कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके Vacancy के रिगार्डिंग कोई भी डाउट्स है, कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नए video के साथ, नए Vacancy के साथ। हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।